याददाश्त भी कमज़ोर है, उनको जानकारी का भी अभाव है। 2015 में जब शराबबंदी लागू हुई थी तो भारतीय जनता पार्टी के लोग और स्वयं जीवेश मिश्रा ने इसे तुगलकी कानून कहा था। शराबबंदी तो इनके लिए बाहर है, इसलिए कि इक्कीस से पच्चीस हजार करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी का एक धंधा खड़ा है ना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। बिहार में शराबबंदी को लेकर लगातार बिहार की सियासत गर्माती जा रही है। बिहार सरकार में मंत्री हैं जीवेश मिश्रा, जिन्होंने सीधा का सीधा निशाना राजद के नेताओं पर साधा और कहा कि बिहार में शराब का कारोबार राजद के लोग ज़्यादा करते हैं, इसीलिए शराबबंदी को लेकर तकलीफ हो रही है। वहीं राजद के नेता प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने करारा जवाब देते हुए कहा है कि जीवेश मिश्रा वही व्यक्ति हैं जो जब बिहार में शराबबंदी कानून लाया जा रहा था तो खुलकर विरोध कर रहे थे। क्या कुछ कह रहे हैं शक्ति यादव, जरा आप वो सुनिए।
जीवेश मिश्रा की याददाश्त भी कमज़ोर है, उनको जानकारी का भी अभाव है। 2015 में जब शराबबंदी लागू हुई थी तो भारतीय जनता पार्टी के लोग और स्वयं जीवेश मिश्रा ने इसे तुगलकी कानून कहा था। तो माननीय जीवेश जीवेश मिश्रा जी को थोड़ा याददाश्त मजबूत कर लेनी चाहिए कि इनके ही दल के दो विधायकों ने अभी तक बतौर बचकोल जी सहित एक और विधायक ने शराबबंदी को पूरी तरह से नकारते हुए यह कह दिया कि बिहार में शराबबंदी के नाम पर पैरेलल इकोनॉमी है, युवा की ज़िंदगी बर्बाद हो रही है, कोई सुरक्षित नहीं है, जहरीली शराब पीने पर लोग मजबूर हैं, जिसके कारण काल के गाल में जा रहे हैं और पैसे अवैध कमाई के पैसे सरकार के जेब में जा रहे हैं, तंत्रों के जेब में जा रहे हैं, पुलिस ही तस्करी करवाती है। तो उनके कौन हैं? भाजपा के विधायक नहीं हैं जिन्होंने ये बातें कही। राष्ट्रीय जनता दल सशक्त कानून का पक्षकार पहले भी था और आज भी है। शराबबंदी इसलिए नहीं हुआ कि पैरेलल इकोनॉमी से लोग आर्थिक रूप से सशक्त हों। बिहार को प्रतिवर्ष पच्चीस हजार करोड़ का नुकसान हो रहा है। नुकसान बिहार की सरकार इसलिए सहन की थी कि ताकि समाज बेहतर हो, निश्चित तौर पर स्वस्थ समाज, समृद्ध समाज बने। पर ये इकोनॉमी अगर बन जाए पैरेलल सत्ता के रखवालों का, तो स्वाभाविक तौर पर सवाल खड़े होंगे कि जो पैसे खा खजाने में जाने चाहिए थे वो जेब में जाने लगे। तो मेरा मत साफ है कि भारतीय जनता पार्टी का कोई न चाल है, न चरित्र है, न चेहरा है। सब समय समय पर वो बदलते रहते हैं। इनके कई ऐसे जो लोग हैं जो इन्हीं के नेतृत्व पर सवाल खड़ा करते हैं नीतीश जी के प्रेम में। ये बिहार में शराबबंदी पर चर्चा अगर कोई करता है सत्ता पक्ष का लोग, तो हमें लगता है कि उससे बड़ा राजनीतिक तौर पर कोई मेहमान नहीं हो सकता।
अच्छा, हरिभूषण ठाकुर ने यू टर्न लिया और कहा है कि उन्होंने जिस तरीके का बयान दिया उसके बाद से ही पुलिस महकमा और प्रशासनिक तमाम अधिकारी जो हैं वो हल, उन्होंने अपनी एक्टिविटी तेज की और छापेमारी लगातार कर रहे हैं और शराब तस्करों को और शराब बरामद कर रहे हैं।
शराब तस्करों के साथ फोटो कौन खिंचवा रहा है? जदयू के सांसद खिंचवा रहे हैं, बताने की जरूरत है। जहाँ तक शराब की बोतल पकड़ाने का सवाल है तो मुख्यमंत्री सचिवालय में भी शराब की बोतलें पकड़ी गई थी। एफआईआर करिए, पूरी तो इलाका मुख्यमंत्री के इर्द गिर्द में आते हैं। किसी पर कार्रवाई करने के पहले यह बात समझ लेनी चाहिए कि शराब का व्यापार, शराब का सेवन दोनों दो चीज़ें हैं। सेवन करने वाले पर कार्रवाई करते हो, लेकिन शराब का व्यापार करने वाले पर कार्रवाई नहीं करते। चुराने वाले पर कार्रवाई कर रहे हो, भट्टी तोड़ रहे हो, लेकिन जो अंग्रेजी शराब बदस्तूर बंडल का बंडल, ट्रक का ट्रक, गाड़ी का गाड़ी जा रहा है, उस पर कार्रवाई नहीं करेंगे। और इसलिए नहीं करेंगे कि इसमें सबसे ज़्यादा जदयू भाजपा के खूनी लोग हैं, तो खून के रिश्ते बड़े ही गाढ़े होते हैं, तो सरकार के खून के रिश्ते वा-, रिश्ते वाले लोग ज़्यादा हैं, इसलिए ये लोग शराबबंदी पर ना बोले तो बेहतर है। शराबबंदी तो इनके लिए बाहर है, इसलिए कि इक्कीस से पच्चीस हज़ार करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी का एक धंधा खड़ा है ना।
तो आपने सुना शक्ति यादव को, जो साफ तौर पर जीवेश मिश्रा पर निशाना साध रहे थे और कहते नजर आ रहे थे कि बिहार में शराबबंदी कानून जब लाया जा रहा था तो जीवेश मिश्रा ही थे जो लगातार विरोध कर रहे थे और अब वो सवाल उठा रहे हैं, उन्हें ज्ञान का अभाव है। खैर, live cities के साथ बने रहे। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।